हेलो दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं dal tadka और वो भी restaurant style में। जैसे dhaba style में मिलती है, restaurant style में मिलती है, उस तरह से हम इसे तड़का लगा के ये दाल बनाएँगे। और ये खाने के लिए बहुत ही मज़े की, बहुत ही टेस्टी और आप लोगों को ये recipe बहुत पसंद आएगी। आप इसे ज़रूर एक बार बना के ट्राई कीजिए। तो यहाँ पे हमने लिया है प्रेशर कुकर। हमने यहाँ पे तुअर की दाल ली है आधा कप। इसे हमने अच्छे से वॉश किया है और इसे हमने आधा घंटे तक सोक किया था। इसे भी हम इसमें ऐड करेंगे। मूंग की दाल हमने ली है तीन टेबलस्पून। इसे भी हमने अच्छे से वॉश किया था और इसे भी हमने आधे घंटे के लिए सोक करने रखा था। यहाँ पे हमने आधा इंच अदरक लिया है, इसे हमने चॉप करना है, इसे भी हम इसमें ऐड करेंगे। यहाँ पे हमने एक मिर्च ली है, उसे भी हम इसमें ऐड करेंगे। वन फोर्थ हमने इसमें हल्दी ऐड करनी है, वन फोर्थ नमक ऐड करेंगे। दो कप भर के हम इसमें पानी ऐड करेंगे। अब प्रेशर कुकर की लिड बंद करके इसे हम लो फ्लेम पे दो सीटी होने तक हम इसे कुक करेंगे। यहाँ पे हमारी दाल हम चेक करेंगे कुक हो चुकी है या नहीं। हमारी दाल कुक हो चुकी है। अब हम इसे साइड में रखेंगे और हम इसे तड़का लगाएँगे। तो यहाँ पे हमने पैन लेना है, हमने पैन का ही इस्तेमाल करना है तड़का लगाने के लिए। ये मैं आपको आगे बताऊंगी कि हमने पैन में तड़का देना है। अब हम इसमें ऐड करेंगे दो टेबलस्पून घी। इसे हमने अच्छे से गर्म करना है। एक टीस्पून ज़ीरा ऐड करेंगे, आधा टीस्पून अदरक, एक टीस्पून लहसुन हमने चॉप करके लिया है, इसे भी हम भुनेंगे। एक हमने सूखी हुई मिर्च ली है, उसे भी हम इसमें ऐड करेंगे। एक प्याज लेना है, उसे हमने फाइन चॉप करके इसमें ऐड करना है, इसे भी हमने भुनना है। प्याज को हमने बिल्कुल भी जलाना नहीं है, इसे हमने बस ट्रांसलूसेंट होने तक हमने इसे फ्राई करना है। अब हम इसमें एक टमाटो ऐड करेंगे चॉप किया हुआ, इसे भी हमने भुनना है। हाफ टी स्पून हम इसमें नमक ऐड करेंगे, आधा टीस्पून ज़ीरा, आधा टीस्पून धनिया, वन फोर्थ हल्दी, आधा टीस्पून आमचूर पाउडर, आधा टीस्पून गरम मसाला पाउडर और थोड़ा सा पानी के छींटे हम इसमें डालेंगे, तकरीबन दो टेबलस्पून ऐसे। हमने गैस की फ्लेम हाई रख के हमने इस तड़के को इस तरह से स्लोली स्लोली हमने दाल तड़के पैन को हिलाना है। आपका हाथ ना जल जाए संभाल के, क्योंकि हमने, हमें जो स्मोक आ रहा है वो हमें इसमें आना चाहिए फ्लेवर दाल तड़के में। तो दाल इस तर, इस तरीके से बनाने से दाल को बहुत अच्छा टेस्ट आता है, एक स्मोकी फ्लेवर आता है। अब हम इसमें कुक की हुई दाल हम इसमें ऐड करेंगे। अच्छे से हम इस दाल को मिक्स करेंगे। हमने यहाँ पे एक टीस्पून कसूरी मेथी ली थी, उसे हमने भुना था। अब हम इसमें क्रश करके इसमें ऐड करेंगे। आधा टीस्पून हमने आमचूर पाउडर डालना है। आधा टीस्पून हमने बटर लिया है। थोड़ा सा हरा धनिया हम इसे मिक्स करेंगे अच्छे से और इसे हम तकरीबन दो से तीन मिनट तक दाल को कुक होने देंगे। दो से तीन मिनट हो चुके हैं। हम इस दाल को डिश आउट करेंगे और इसे हम सर्विंग बाउल में डालेंगे। यहाँ पे हमने सर्विंग बाउल में डाल दी है और इसे हम और एक तड़का लगाएंगे। तो यहाँ पे हमने तड़के के लिए एक पैन लिया है। एक टेबलस्पून भर के हम इसमें घी ऐड करेंगे। एक बड़े साइज़ का हमने लंबा लंबा प्याज काटा है, उसे भी हमने इसमें ऐड करना है। वन फोर्थ हमने हींग ऐड करनी है। आधा teaspoon Kashmiri red chilli powder, थोड़ा सा हरा धनिया। अब हम इसे ऐड करेंगे दाल में। यह हमारा dal tadka रेडी हो चुका है। अब हम इसे अच्छे से मिक्स करके आप इसे राइस चपाती के साथ में इंजॉय कर सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो और मेरा चैनल पसंद आया हो और ये रेसिपी पसंद आई हो तो आप इसे लाइक और सब्सक्राइब।